नमस्कार दोस्तों, आज हम शुरू करने वाले हैं बिहार बोर्ड के क्लास टेंथ का एक बेहद ही प्रीचेबल चैप्टर, जिस चैप्टर का नाम है द एम्प्टी हार्ट। और इस चैप्टर के जो कवि हैं उनका नाम है Periasamy Thooran, जो कि एक तमिल भाषा के कवि और लेखक दोनों हैं। तो सबसे पहले कविता के टॉपिक पर चलने से पहले हम कवि, कवि का इंट्रोडक्शन जानेंगे, उनका परिचय जानेंगे। तो आइए सबसे पहले जानते हैं उनका इंट्रोडक्शन। तो Periasamy Thooran का जन्म जो हुआ था 1908 में हुआ था और उनकी मृत्यु 1987 में हो गई थी। आगे है और डिस्टिंग्विश्ड तमिल राइटर, वे तमिल भाषा के बहुत ही जाने माने अच्छे लेखक थे। First made his name as a writer of short stories and poem. उन्होंने शुरुआती दौर में अपना नाम लघु कविताओं और लघु कहानियाँ लिखकर अपना नाम बनाया, अपना पहचान बनाया। आगे है However, he is best remembered today as the editor of the famous 10 volume General Encyclopedia in Tamil Kalai Kalanjiyam. हालांकि उन, उन, उनको जो है कलाई कंजियम का संपादक के रूप में विशेष, विशेष तौर पर जाना जाता है। कलाई कंजियम के संपादन के रूप में इन्हीं का संपादक थे वो। अब बहुत ही फेमस है तमिलनाडु में, जो कि एक तरह का एनसाइक्लोपीडिया है। कलाई कंजियम जो है एक तरह का एनसाइक्लोपीडिया है। एनसाइक्लोपीडिया का मतलब होता है कि एक ही टॉपिक पे लिखी गई बातें जो अलग-अलग वॉल्यूम में प्रकाशित होती है, और जो कलाई कंजियम है वो 10 वॉल्यूम में प्रकाशित हुई थी। तो आगे चलते हैं। He also compiled and edited an encyclopedia in Tamil for children. उन्होंने क्या किया कि बच्चों के लिए भी एनसाइक्लोपीडिया तैयार कर दिया तमिल भाषा में और उनका संपादन किया। ए मास्टर ऑफ स्टाइल, वे क्या थे? वे कला के मास्टर थे, बहुत ही गुणवान थे वो। Thooran handle successfully the prose poem and the sonnet. Thooran साहब जो थे उन्होंने गद्य और कविताओं और सोनेट, जो कि 14 लाइन की कविताएं होती है, उनको सोनेट बोलते हैं। उन्हों-, उ-, इसको अच्छी तरह उन्होंने हैंडल किया, संभाला।
His works include such popular collections. उनकी जो प्रमुख काव्य संग्रह या लेख संग्रह है उनमें से है एलेंटेमिजा, जो कि बहुत ही पॉपुलर है तमिल, तमिल राज्य में, एंड तुरन कविताई का, जो कि एक तरह का कविता है, और है टांग कांगली, जो कि एक शॉर्ट स्टोरी है, लघु कथा है, एंड प्यूहिन सिरिपु, जो कि एक तरह का निबंध है। आगे, आगे क्या होता है कि इन कार्यों के लिए Periasamy Thooran जी को बहुत सारे अवार्ड मिलते हैं भारत सरकार द्वारा, राज्य सरकार द्वारा। उन्हीं में से एक पद्म भूषण है, जो कि भारत, भारत का सबसे बड़ा, सबसे तीसरा बड़ा पुरस्कार है, पद्म भूषण, पद्म भूषण है। इसी से उनको नवाजा गया था, पुरस्कृत किया, किया गया था। और तम-, तमिलनाडु राज्य का सबसे बड़ा पुरस्कार कलाल ममानी, जो कला के क्षेत्र में दिया जाता, दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार है, इसे भी उनको नवाजा गया था। आगे है the poem कुराई कदम, जो पोएम हम लोग पढ़ने जा रहे हैं the empty heart, इसको तमिल भाषा में कुराई कदम बोलते हैं। Kurai Kadam, the empty heart highlights a great human weakness. जो कुराई कदम है या एम्प्टी हार्ट है, इसमें क्या दिखाते हैं कभी कि मानवता की कमजोरी क्या है। इसमें मानवता की कमजोरी पर फोकस करते हैं, उसी पर हाईलाइट करते हैं। एक कविता जो है मानवता की कमजोरी को दर्शाती है। Man insatiable greed which ultimately destroy him. मानव की जो अत्यंत इच्छाएं होती है, चाहने की इच्छाएं, जिसको लालच बोलते हैं, वो इंसान को आ-, आखिर में बर्बाद कर देती है, नष्ट कर देती है। जो इंसान जितना ज़्यादा चाहेगा उसका ज़्यादा नुकसान होता है। तो जा चलते हैं कविता के टॉपिक पे। कविता में होता क्या है कि एक ऐसा व्यक्ति के बारे में बात किया गया है जो कि बहुत ही लालची इंसान है। वो धनी तो है परंतु अपने धन से संतुष्ट नहीं है।
The man was rich but not content. एक आदमी था, वो धनी था, बहुत धनी था, लेकिन वो अपने धन से संतुष्ट ही नहीं था। Morning noon and night he went, दिन रात दिन रात वो क्या करता था, चाहते रहता था कुछ ना कुछ उसको चाहिए। To wish welding tree and prayer, वो क्या करता था, एक विश वेल्डिंग ट्री होती है जिसको हिं-, हिंदी में कल्प वृक्ष बोलते हैं। कल्प वृक्ष हिंदू धर्म में मान्यता है कि कल्प वृक्ष के सामने जो भी अप इंसान या कोई भी प्राणी अपनी इच्छा जाहिर करेगा उसकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होगी। उसके सामने जो भी प्रार्थना करेगा उसकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होगी। उसी के पास ये व्यक्ति गया और प्रार्थना करने लगा। विश वेल्डिंग मतलब इच्छा जाहिर करने वाला ट्री, इच्छा प्रकट कीजिए आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होगी। उसी के पास गया और प्रार्थना करने लगा। अब बोला, ओ कल्प वृक्ष, ओ कल्प का कल्प वृक्ष, कल्प वृक्ष, कल्प वृक्ष बोले तो जब समुद्र मंथन हुआ था तो उसमें से चौदह रत्न निकले थे, उन्हीं में से एक रत्न था कल्प वृक्ष। कल्प वृक्ष के पास गया और बोला कि हे कल्प वृक्ष, हमें आपकी सहायता की जरूरत है। All I want is a pot of gold, हमें एक सोने, सोने से भरा एक घड़ा चाहिए। His prayer war, his prayer was granted seven fold. उसकी जो प्रार्थना है स्वीकार हुई कल्प वृक्ष के द्वारा और उसको एक के बदले सात घड़ा दे दिया गया सोने से भरा हुआ। For as a gift to him was given, और ये जो एक्स्ट्रा जो दिया गया था घड़ा उसको उपहार के रूप में दिया गया। एक तो मांगा था लेकिन उसको सात घड़ा मिला। Glistening gold in pitcher seven, जो सात घ-, घड़ा था वो चांदी से चमकता हुआ घड़ा था और उसमें सोने भरे हुए थे। Seven silver pitchers were now with him, अब उसके पास सात घ-, सोने का घड़ा था। Each with gold coins filled with the to the brim, उसमें पूरा पूरी कोना कोनी तक भरा हुआ था सोना, टोटल फुल फुल कोना कोन तक उसमें सोना भरा हुआ था, ब्रिम मतलब कोना कोना तक। But the tree unkind took into his minds, लेकिन कल्प वृक्ष देखा थी उसकी बिहेव देखकर मालूम किया कि इंसान जो है ये इंसान बहुत ही लालची इंसान दिख, दिख रहा है। तो कल्प वृक्ष जो दयावान होते हुए भी थोड़ी सी निर्दया दिखा दी और उसने क्या किया, एक आठवां घड़ा भी दे दिया।
But the tree unkind took his into his minds to aid and ate a half full pot. आठवां घड़ा तो दिया, लेकिन वो आठवां घड़ा क्या था? आधा भरा हुआ था, आधा भरा हुआ था। अब क्या होता है आगे? To fill this quick was his thought. अब क्या वो इंसान जो है उसको भरने के लिए आप तेजी से सोचने लगा कि आधा भरा हुआ घड़ा क्यों है, इसको तुरंत भरा जाए। The to seven full vessel he clean forget. और आठवें घड़े के चक्कर में जो सात घड़ा मिला था उसको भूल गया। वेसल मतलब बर्तन होता है, बर्तन जो पात्र बोलते हैं उसी को vessel. The demon desire now made him mad. जो राक्षसी प्रवृत्ति का जो लालच है उसको पागल बना दिया। उसको और सारा धन चाहिए था, उसको आठवां भी घड़ा फूल चाहिए था, उसको पागल बना दिया राक्षसी। उतना धन मिलते हुए भी वो संतुष्ट नहीं था। To mother wife children good bye he bade. उसने क्या किया, घड़ा भरने के चक्कर में अपने फैमिली को भूल गया, अपने परिवार को भूल गया, उसमें अपनी माता को भूल गया, वाइफ को भूल गया, चिल्ड्रन को भूल गया, अपने बच्चों को भूल गया और कहीं दूर चला गया उसको भरने के लिए। He rose before cock crow. वो क्या आगे जहाँ गया वो क्या करता था कि वो कौवो मुर्गे के बोलने से पहले उठ जाता था। कॉक क्रो मतलब मुर्गे बोलने से पहले, मुर्गे के बोलने से पहले उठ जाता था। पास्ट मिडनाइट ही वर्क, और दिन रात वह काम करता रहता मध्य रात्रि तक उसको भरने के लिए। Eating drinking and sleep he sucked. वो वो लालच में वो क्या किया, अपना खाना पीना सब कुछ त्याग दिया, सब कुछ छोड़ दिया। ही रेक्ट his health. और क्या हुआ आगे, इसका परिणाम क्या हुआ कि उसका स्वास्थ्य धीरे धीरे क्षीण होने लगा। His conscience soul, उसने क्या किया, अपने ज़मीर को बेच दिया। लालच के चक्कर में उसने अपने ज़मीर को बेच दिया, अपनी चेतना को, अपनी सूझबूझ को ही बेच दिया। And tried all tricks to gather coal, और उसने सारे हथखंडे हथखंडे अपनाए जो जिससे वो कॉइन इकट्ठा कर सकता था, किसी भी तरह उसको चाहिए, मार के काट के। Eager and anxious he shamelessly took, उसने सारी बेशर्मी की हद पार कर दी उसको इकट्ठा करने के लिए।
हाँ, Each coin he could clutch by hook and crook, वो एक एक कॉइन जो है किसी तरह भी इकट्ठा करना चाहता था, किसी तरह। हुक एंड क्रुक जो होता है फ्रेजल वर्ब है, जिसका मतलब होता है किसी भी तरह। तो एक एक कॉइन जो किसी भी तरह इकट्ठा करना चाहता था, किसी भी तरह इकट्ठा करता था। Harder and harder he tried, बहुत मेहनत किया, कड़ी से कड़ी मेहनत किया, लेकिन अंत में क्या हुआ, वो मर गया। बहुत मेहनत किया, but died before he could quite fill this pot. घड़ा भरने से पहले, घड़ा तो भरा नहीं, लेकिन उसकी मृत्यु हो गई। तो आगे कविता के माध्यम से कवि बताना चाहते हैं, संदेश देना चाहते हैं, प्रीच देना चाहते हैं, उपदेश देना चाहते हैं कि greed and greed and endless, लालच जो है, लालच का कभी अंत नहीं हो सकता। लालच एक ऐसा पैमाना है जो कभी खत्म ही नहीं होता है। बट लाइफ is not, लेकिन मृत्यु, मृत्यु खत्म हो जाती है, जीवन खत्म हो जाता है। मृत्यु अटल है, मृत्यु सत्य है। Nothing is wrong with a half fill purse, लेकिन अगर आपका आधा बटवा खाली है उससे कोई चिंता की बात नहीं है। आपका दिल संतोष होना चाहिए, दिल भरा होना चाहिए। बटुए आधे होने से कुछ नहीं होता, दिल आपका संतोष होना चाहिए। जितना आपको मिले उसी में आपको संतोष होना चाहिए। Nothing is wrong, wrong with a half filled purse, it is the void in the heart that is the curse. लेकिन आपका दिल खाली है, आपका दिल भरा हुआ नहीं है, तो ये क्या है आपके लिए, यह अभिशाप से कम नहीं है। ये आपके लिए अभिशाप है कि आप संतोष नहीं है। लेकिन दुनियादारी यही है कि हर एक दुनिया में हर एक कोई लालची इंसान है, हर एक कोई लालच करता। अगर लालच करता है, अगर इंसान लालच नहीं करता तो हर एक आदमी सिंपल होता है, साधारण होता है। लेकिन कविता एक क्या है, एक संदेश की तरह, संदेश की तरह प्रस्तुत करता, प्रस्तुत करते हैं कवि। जो किताबों में लिखा होता है वो रियलिटी नहीं होता। तो अब तक का ये चैप्टर समाप्त हुआ। तो मिलते हैं अगले चैप्टर में। अगले चैप्टर में कौन सा चैप्टर अगला होगा आप कमेंट बॉक्स में जवाब दें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए चैप्टर के साथ नए अंदाज में। धन्यवाद।